Hello Friends, आज में एक रंग का ये प्यारा सा थाल पोस्ट का डिजाइन लेकर आई हूँ, ये बनाने का तरीका मैं आपको बताते हूँ सबसे पहले हम एक, दो, तीन, चार चेन बनाएंगे, चार चेन बनाकर इसको पहली चेन से ऐसे जोड़ेंगे अब हम दो चेन बनाएंगे और इसमें 12 डबल क्रोशी डालेंगे, एक, दो, इसको हम ऐसे खीच के थोड़ा टाइट भी कर सकते हैं, दो, तीन, ऐसे हम इसके अंदर 12 डालेंगे, अब हम इसको यहाँ पे पहली चेन में ऐसे जोड़ेंगे ऐसे, अब यहाँ पे हम दो डबल क्रोशी, दो चेन बनाएंगे और इहाँ पर दो डबल क्रोशी बनाएंगे, एक, दो, अब एक चेन बनाएंगे और यहाँ पर दूसरी चेन में एक डबल क्रोशी, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर दो डबल क्रोशी, ऐसे, फिर एक चेन, फिर एक डबल क्रोशिया, इसमें हम कोई भी नीचे चेन छोड़ने रहे हैं, फिर एक चेन, फिर दो डबल क्रोशिया, एक, दो, फिर एक चेन, फिर एक डबल क्रोशिया, जिस तरह हमें ये छे का लिया बनानी, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, छे त इस तरह देखो, इस तरह, ऐसे, अब हम इसको यहाँ पर ऐसे जोड़ देंगे, यह ऐसे, पहले हम इहाँ पर एक चेन बनाएंगे, अब इसको यहाँ पर ऐसे जोड़ देंगे, अब दो चेन, अब हमें दो के बीच में दो ही बनाने हैं, जहां हमने दो डबल करोशी किये थे यह हम जितने भी बड़ा थालपोस बनाएंगे उनके बीच में हमें दो के बीच में दो ही बनाने है अब हम एक चेन बनाएंगे जहां हमने एक बनाया था महाँ पे एक तो हम यहाँ इसके बराबर में ऐसे बनाएंगे और एक इसके बीच में बनाएंगे और एक यहाँ पे बराबर में एक के उपर हमारे तीन हो गए हैं फिर ऐसी एक के उपर पांच हो जाएंगे अब एक चेन बनाएंगे फिर दो के बीच में दो बनाएंगे एक दो फिर एक चेन बनाएंगे फिर ऐसी एक के उपर तीन बनाएंगे एक दो तीन फिर एक छीन बनाएंगे फिर दो के बीच में फिर दो बनाएंगे एक दो ऐसे हमें ये पूरी लाइन करने है अब हम इसमें फिर दो चेन बनाएंगे फिर दो डबल क्रोशी के बीच में फिर दो डबल क्रोशी बनाएंगे एक दो अब एक छीन बनाएंगे अब ये तीन के उपर हम पाँच बनाएंगे एक दो तीन चार पांच अब एक छेन बनाएंगे फिर दो के बीच में दो बनाएंगे एक दो ऐसे ही हम हर कले पे ऐसी ही बनाएंगे ये पूरी लाइन ऐसी करेंगे अब मैं आपको इसके उपर जो लाइन होगी वो यही से पलट के बना रही है आपको जो डिजाइन है वो गोल चलता रहेगा अब हम दो चेन बनाएंगे दो के बीच में फिर हम दो ही बनाएंगे एक दो अब एक चेन बनाएंगे अब हम पांच के उपर साथ बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे और एक जो हम एक चेन बनाते हैं इसके यहां बराबर में बनाते हैं साथ अब एक चेन बनाएंगे अब दो के बीच में फिर हम दो ही बनाएंगे एक दो अब हम ऐसे पलतेंगे अब हम एक दो चेन बनाएंगे और यहां दो के बीच में दो बनाएंगे एक दो अब एक चेन बनाएंगे अब हम इस चेन के बीच में एक डबल कुरोश्य बनाएंगे फिर एक चेन बनाएंगे अब हम यहाँ पर एक यह छोड़ देंगे यहाँ पर अब हम पाँच बनाएंगे साथ के उपर हमें पाँच बनाने हैं एक दो पांच अब एक चेन बनाएंगे अब इसके बीच में फिर एक डबल क्रोश्य बनाएंगे अब हम एक चेन बनाएंगे और दो के बीच में दो बनाएंगे एक दो ऐसी ही आपको ये हर कले में पूरी पूरी लाइन आपको ऐसी ही करनी है अब जैसे इसमें है ये देखो अब हम यह 1 बरफी, फिर 2 हो गई, फिर उपर 3 हो गई, और फिर 1, 2, 3, 4 हो गई, पर नहीं हो गोंद एसे बढ़ती रहेंगी, इसको आप जितना भी बड़ा बनाना चाहू उतना ही बड़ा बना सकते हो, और हर कली में आपका सेम ऐसे ही डिजाइन चलेगा, यह देखो, मैं आपको ये एक कली में डिजाइन डाल के बता रही हूँ और आपका ये पल्टा नहीं जाएगा गोल बुना जाएगा मैं इसको पलट रही हूँ अब हम यहाँ पे दो चेन फिर बनाएंगे और दो के बीच में फिर दो डबल कुरोश से बनाएंगे एक, दो अब एक चेन बनाएंगे अब तीन के बीच में फिर तीन बनाएंगे एक, दो अब एक के उपर हम तीन बनाएंगे जैसे हमने यहाँ पे बनाए थे अब एक चेन बनाएंगे अब हमारे ये पांच के उपर तीन दह जाएंगे एक हम इधर से छोड़ेंगे, एक इधर से एक दो तीन अब एक chain बनाएंगे अब इसके उपर हम फिर तीन बनाएंगे एक अगर आपके में कहीं भी जोल पड़ता है तो आप एक chain की जंघे दो chain भी कर सकते हो अब एक chain बनाएंगे अब यहां दो के उपर दो बनाएंगे क्योंकि कहीं लोगों का हाथ बहुत टाइट चलता है तो आप एक की जंगे दो दो चेन बना सकते हो ऐसे अब हम इसको फिर दो चेन बनाएंगे यह दो के बीच में हमारे जितना भी बड़ा हम ठाल पोस बनाएंगे दो के बीच में दो ही चलेंगे फिर हम एक चेन बनाएंगे फिर यहाँ पर पहले हमारे तीन थे अब हमारे यहाँ पर पांच हो जाएंगे एक दो तीन चार पांच फिर एक चेन फिर हमारा यहाँ पर एक बनाएंगे ऐसे फिर एक चेन और फिर तीन के उपर फिर हमारे पांच हो जाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर एक चेन और फिर दो के बीच में फिर दो, एक, दो, ऐसे अब हमारे हमारे पांच के उपर साथ हो जाएंगे और यहाँ पर सिर्फ एक चेन आएगी, ऐसे हम फिर इन दोनों बर्फियों को हम ऐसे घटाना शुरू करेंगे, जब हमारी एक लाइन और हो जाएगी, इस तरह यह प्यारा सा थालकोस बनके तयार हो जाएगा, अगर आपक सब्सक्राइब करना ना भोलिए धन्यवाद